तो सबसे पहले हम डाल रहे हैं कढ़ाई में दो चम्मच बेसन और इसे सेक लेंगे अच्छे से। इसमें हम बिल्कुल भी ऑयल का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हमें आँच को धीमा ही रखना है और साथ में बेसन को बहुत ज़्यादा डार्क नहीं सेकना है, बस ये अच्छी सी खुशबू आने लग जाए इतना ही सेकना है। ये देखो बेसन सेक चुका है तो निकालेंगे इसे साइड में। और अब हम ले लेते हैं एक बाउल और उसमें डाल देंगे दही। यहाँ पे एक कप दही का यूज़ कर रही हूँ मैं। आज की जो पनीर भुर्जी बना रही हूँ मैं वो amritsari paneer bhurji है। तो सबसे पहले देखिए मसाले डाल रही हूँ। डेढ़ चम्मच के करीब यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है मैंने, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा, इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। साथ में डाल देंगे हम दो चम्मच के करीब यहाँ पे पाव भाजी मसाला, इसे स्किप नहीं करना है, ये बहुत अच्छा टेस्ट देती है इस मसाले को। साथ में एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। और अब हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच के करीब कुटी हुई काली मिर्च। अब डाल देंगे इसके अंदर कसूरी मेथी आधा चम्मच के करीब। ये जो ग्रेवी है उसे बहुत अच्छा फ्लेवर देती है। और इसके साथ में चाट मसाला आधा चम्मच के करीब। बस इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो एक बार मिक्स इस तरह से करना है कि जो दही है उसमें कोई भी लम्स ना रहे या गुठली ना रहे, तो अच्छे से बिल्कुल स्मूथ सी एक ग्रेवी जैसे तैयार हो जाएगा ये। ये देखिए बिल्कुल प्रॉपर तरीके से करना है आपको, ये आप देख सकते हैं। तो एक बार हमने इसे मिक्स कर लिया, इसके बाद में जो हमने भुना हुआ बेसन रखा था यहाँ पे उसे डाल देंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें आपको कोई पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो सिका हुआ बेसन है इससे जो ग्रेवी है वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा उसमें और बहुत अच्छी बाइंडिंग भी देता है ये इसे। तो चलिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया इसे। अब ले रहे हैं हम कढ़ाई, डाल रहे हैं दो चम्मच तेल और साथ में हम डाल देंगे यहाँ पे दो चम्मच बटर। जब बटर तेल में डालते हैं तो बटर जलता भी नहीं है और जो टेस्ट है पनीर भुर्जी का वो बटर से और ज़्यादा बढ़ जाता है, तो बटर ज़रूर डालें इसमें। बस एक बार अच्छे से जब बटर मेल्ट हो जाए तो उसके बाद में हम डालेंगे सबसे पहले इसमें अदरक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है और अब हम डाल देते हैं इसमें अदरक। तो एक चम्मच के करीब मैंने बारीक से कट करके रखी थी अदरक, उसे डाल दिया है यहाँ पे। बस एक मिनट तक उसे अच्छे से पका लेंगे। यहाँ इस बात का ध्यान रखना है कि गैस का जो फ्लेम है वो हमें लो टू मीडियम पे ही रखना है, इसे ज़्यादा नहीं रखना है, नहीं तो जो बटर है वो जल जाएगा। तो यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ दो प्याज जो मैंने कि स्लाइस में कट कर लिए थे, उसे डाल देंगे। तो एक बार अच्छे से इसे पकाना है, हल्के से ट्रांसलूसेंट हो जाए उतना हम इसे पकाएंगे पहले।
अगर आप प्याज यूज़ नहीं करते हैं तो उसे स्किप कर सकते हैं यहाँ पे। जब भी आप इस तरह से मार्केट वाली सब्ज़ी तैयार करते हैं तो ये जो प्याज लहसुन है, ये बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं। अब मैंने डाल दिया यहाँ पे एक चम्मच हरे मिर्च और इसके साथ में दो स्लाइस में कटे हुए टमाटर डाल देंगे। साथ में डाल देंगे हम यहाँ पे नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ इस बात का ध्यान रखना है कि हमने ग्रेवी में नमक नहीं डाला है। अगर आप ग्रेवी में नमक डालते हैं तो फिर यहाँ पे नमक को थोड़ा कम डालें, इससे कि सब्ज़ी में ज़्यादा नमक तेज़ ना हो। कवर करके और दो से तीन मिनट तक अच्छे से हम इसे पकाएँगे। ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं और अच्छे से टमाटर गल चुके हैं, देख सकते हैं आप। बस एक बार इस तरह से करछी से हम थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और अब जो हमने मसाला तैयार किया था उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मसाला काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। तो अभी हल्का सा थोड़ा सा थिक लग रहा है। तो पहले हम इस तरह से डालने के बाद में थोड़ा सा आधा ग्लास से भी कम पानी लेके और उसमें अच्छे से बाउल में मिक्स करके और फिर वो पानी इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए, बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है यहाँ पे, आधा ग्लास जितना ही पानी लेना है बस। और अब यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम मीडियम पर ही रखना है और साथ में चम्मच से इसे बराबर से हिलाते जाना है, मिक्स करते जाना है, क्योंकि जो ग्रेवी का टेक्सचर है वो ख़राब नहीं होना चाहिए। दही यूज़ किया है इसमें, तो एक बार ज़रूरी है कि हम पहले बहुत अच्छे से इसे मिक्स करें। ये देखिए, बस एक बार आप देख सकते हैं जितना भी ऑयल और जो भी बटर था वो इसने ग्रेवी ने ले लिया है। अब धीरे धीरे जैसे जैसे हम इसे पकाएंगे वैसे ही ये तेल रिलीज़ करेगा और उस टाइम में हम बाकी के सामान इसमें डालेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं तेल सेपरेट हो चुका है। तो बस इस टाइम में हम हाथों से क्रश किया हुआ 200 ग्राम पनीर डाल देंगे इसके अंदर। एक बार पनीर डालने के बाद में हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। बस यहाँ इस बात का ध्यान रखना है कि बहुत अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करना है हमें पनीर को। एक बार जब पनीर अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद में हम इसके अंदर डालेंगे सीक्रेट चीज़। तो देख सकते हैं आप, पनीर को मिक्स कर लिया हमने। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ रूम टेम्परेचर वाला दूध। तो यहाँ पे आधा कप दूध यूज़ कर रही हूँ मैं। तो बस दूध डालने के बाद में आपको फिर से चम्मच को अच्छे से चलाते जाना है। ये जो दूध डाला है मैंने, इससे इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल क्रीमी हो जाएगा और ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है इसके अंदर। तो इसे ज़रूर डालें, स्किप ना करें। और अब देख सकते हैं आप तेल फिर से सेपरेट हो रहा है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पनीर इस तरह से ग्रेट करके डाल देंगे हम। ये जो पनीर ग्रेट करके हमने डाला है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है इसके अंदर।
और इसके बाद में हम थोड़े से अनियंस स्लाइस में किए हुए थोड़े से टमाटर, हरी मिर्च ये सब डालेंगे। इससे जो सब्ज़ी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और टेस्ट में भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए स्लाइस में की हुई हमने हरी मिर्च भी डाल दी है, थोड़े से टमाटर डाल दिए हैं और इसके बाद में हम डाल देंगे यहाँ पे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसके साथ में बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला और साथ में थोड़ी सी ही कसूरी मेथी डाल देंगे। बस ये सब चीज़ें डालने के बाद में ये सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। तो आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। जब भी सर्व करें इसके ऊपर थोड़ा सा ग्रेट करके पनीर डालें और थोड़ा सा अनियन और हरी मिर्च रख दें साथ में, बहुत अच्छी टेस्टी लगेगी ये सब्ज़ी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर घर पे ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपकी सब्ज़ी कैसी बनी है। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।